तो गाइस बीटीटीएच के इस पार्ट की शुरुआत सेम उसी फाइट से होती है, जहाँ पर गुही ने शाओयान के उस चैलेंज को एक्सेप्ट करके उसके साथ में फाइट करना शुरू कर दिया था। और शाओयान और गुही दोनों ही लड़ते लड़ते अब ऐसे मोमेंट पर आ चुके थे, जहाँ पर शाओयान ने अपने आठ मूव्स को यूज़ कर लिया है। अब उसके केवल दो ही मूव्स बचे हुए होते हैं, इसीलिए गुही उससे कहता है कि क्या तुम मुझे अपने दो मूव्स में हरा पाओगे? तो शाओयान उससे कहता है कि तुम्हारे लिए मेरे दो मूव्स ही काफ़ी है। लेकिन यहाँ पर बाकी के लोगों को ये लगने लगता है कि जब शाओयान उसको आठ मूव्स में नहीं हरा पाया तो आखिर वो ऐसे कौन से दो मूव चलेगा जिनमें वो उसको हरा देगा? इसलिए यहाँ की सभी के सभी पब्लिक को यही लग रहा था कि शाओयन उसको हरा ही नहीं पाएगा। शाओयन ने उसको गुस्से में आकर चैलेंज तो कर दिया, लेकिन उसके ताकत के सामने वो टिक भी नहीं पा रहा है। और यही बात यूनशान को भी लग रही थी कि शायद शाओयन हार जाएगा। तभी रॉयल फैमिली के एल्डर देखने लगते हैं आइस एम्परर की तरफ़, लेकिन तभी शाओयन गुही से यह कहता है कि क्या तुम मेरे इन दो मूव्स का सामना कर पाओगे? वो वो यहाँ पर दिखाने लगता है अपने डो हुआंग की पावर को, जिससे कि सभी लोग शौक हो जाते हैं कि क्या सच में शाओयन डो हुआंग लेवल पर पहुँच चुका है, क्योंकि इस पावर के साथ में वो अकेले ही दो फाइटिंग एम्परर्स को हराने की ताकत रखता है, जिससे कि अब लोगों के मन में ये डाउट पैदा हो जाते हैं कि कहीं सच में शाओयन गुही को हराना दे। लेकिन यूनशान कहने लगता है कि इस लड़के ने काफ़ी ग्रोथ तो कर ली है और इसकी combat skill two fighting emperors के बराबर की भी है, लेकिन फिर भी ये अभी उतना काबिल नहीं हुआ है कि ये गुही को हरा दे, क्योंकि वैसे भी गुही के पास में भी तो डो हुआंग लेवल की ही पावर्स थी। इसीलिए यूनशान को लगता है कि गुही को दो मूव्स में हरा पाना ये तो एक सपने के जैसा है जो कि कभी पूरा नहीं होगा, क्योंकि पहले शाओयन अभी की तुलना में काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर भी था और जिस तरीके से वो पिछली बार भागा था शायद उसको इस बार भी इसी तरीके से भागना होगा। इसीलिए यूनशान को लग रहा था कि शाओयन के दो मूव्स ज़्यादा ताकतवर नहीं होंगे। जिसके बाद फिर शाओयन तुरंत यहाँ पर अपनी सुपर फास्ट स्पीड का यूज़ करने लगता है गुही को दिखाने और उसको हराने के लिए कि वो उसको एक ही बार में हरा देगा। वो अपनी बिजली की रफ्तार से उसके चारों तरफ़ ही घूमने लगता है। वो इतनी ज़्यादा स्पीड के साथ में ट्रेवल कर रहा था कि गुही को समझ भी नहीं आ रहा था कि शाओयन उसको हराने के लिए आखिर अपने कौन से मूव को यूज़ करेगा। और शाओयन की इस बढ़ती हुई स्पीड को देखकर गुही समझ जाता है कि ज़रूर ये कुछ न कुछ गड़बड़ करने वाला है। इसीलिए फिर वो अपनी हेवनली आई टेक्निक की मदद से अपना ध्यान केंद्रित करने लगता है और शाओयन की स्पीड को ट्रैक करने लगता है। इसके बारे में उसको पता चलते ही गुही तुरंत ही उसके ऊपर अटैक कर देता है। गुही यहाँ पर अपनी काफ़ी ज़्यादा पावर के साथ में शाओयन पर अटैक करने को जा रहा था, लेकिन असल में तो शाओयन इसी मौके का ही इंतज़ार कर रहा था, क्योंकि अब वो यहाँ पर यूज़ करता है अपनी टाइगर स्मैश टेक्निक को, जिससे कि उसकी इस टेक्निक में से काफ़ी तेज रॉड निकलती है एकदम लाइन के जैसे, जो कि इतनी ज़्यादा लाउड थी कि वो गुहे के साथ साथ यहाँ पर बैठे हुए लोगों को भी पीछे धकेल देती है, जिसका सामना करने के लिए गुहे पर यूज़ करने लगता है अपनी मार्शल सोल ईगल को, जिसका और और पावर्स दोनों ही चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल की थी। लेकिन इस बार शाओयन उसके किसी भी अटैक से डरता नहीं है, बल्कि सीधा बढ़ने लगता है गुहे पर ही अटैक करने के लिए। और यही सेम आग हमें दोनों की आँखों में देखने को मिलती है, क्योंकि वो दोनों ही ना तो इससे पीछे हटने वाले हैं और ना ही रुकने वाले हैं। शाओयन अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी से भरा हुआ पंच सीधा हिट कर देता है गुहे के ऊपर, जिससे कि हमें यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा धमाका भी देखने को मिला था। उससे यहाँ पर हवा का एक ऐसा बवंडर उठ जाता है कि यूनियन के चेहरे पर डला हुआ कपड़ा भी वहाँ से हट चुका था और इस अटैक ने गुहे को अंदर से बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर बना दिया था, जिससे कि उसको ब्लीडिंग होने लगती है और अब वो हार चुका था। और यहाँ के लोग ऐसा देखकर बहुत ही ज़्यादा चौंक जाते हैं। वो लोग कहने लगते हैं कि शाओयन की लास्ट मूव तो सच में बहुत ही ज़्यादा कमाल की थी, क्योंकि उसने अपने केवल आखिरी दोनों ही मूव्स में उसको हरा दिया। रॉयल फैमिली के एल्डर ये कहने लगते हैं कि शायद मैं ये पहले से ही जानता था कि ऐसा ही होगा, लेकिन हमारे लिए सबसे बड़ा खतरा गुहे नहीं, बल्कि यूनशान के डो हुआंग लेवल के फाइटर्स हैं। तो वाइस एम्परर उनसे ये कहने लगते हैं कि हाँ बिल्कुल, और जैसे ही यहाँ का बैटल शुरू हो जाए तो हम लोग मिस्टिक क्लाउड सेक्ट के एल्डर्स के साथ में फाइट करेंगे और हमें उन सभी को शाओयन तक पहुँचने से रोकना होगा और उन्हें ज्वाइंट अटैक करने से भी रोकना होगा, नहीं तो वो हमारे लिए मुश्किल खड़ी कर देंगे। और बात रही यूनशान की तो शाओयन ने ही मुझसे कहा था कि उसे उस पर छोड़ देना, क्योंकि वो खुद ही यूनशान से लड़ना चाहता है। शाओयन अपनी इंजरीज को हील करने के लिए तुरंत ही एक पिल को भी खा लेता है और गुहे ने यहाँ पर अपनी हार को भी एक्सेप्ट कर लिया था कि हाँ मैं हार चुका हूँ और तुम जीत चुके हो। जिसके बाद फिर वो यूनियन से भी कहता है कि मैं तुम्हारे सामने खुद को साबित ना कर सका और शायद तुम्हारी जो चॉइस है वो एकदम सही थी, क्योंकि मैं खुद को जितना काबिल समझता था शायद मैं उतना नहीं हूँ। लेकिन इस चीज़ से यूनशान को तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो चुका था और गुहे यूनशान से कहने लगता है कि मैं अपनी हार स्वीकार करता हूँ, जिससे कि मुझे अपना वादा भी तो पूरा करना होगा। मैं अब ना तो आपके और शाओयन के किसी भी मसले में पड़ूँगा, बल्कि अब मैं यूनियन के साथ में होने वाली अपनी शादी को भी तोड़कर जा रहा हूँ। मुझे माफ़ करना क्योंकि मैं आपकी उम्मीदों पर खरा ना उतरा। जिसके बाद वह गुहे तुरंत ही उससे विदा लेकर यहाँ से चला जाता है। और गुहे के सेक्ट के यहाँ पर जितने भी एल्डर्स बैठे हुए थे वो सभी के सभी भी यहाँ से चले जाते हैं। वो लोग कहने लगते हैं कि जब हमारे किंग यहाँ से जा चुके हैं तो हम लोग यहाँ पर रुक कर क्या करेंगे, इसलिए फिर वो सभी के सभी भी यहाँ से विदा लेकर जाने लगते हैं, जिसकी वजह से यूनशान को जो गुहे के सेक्ट से मदद मिलने वाली थी अब वो नहीं मिलेगी। यूनशान का अब दरबार खाली हो चुका था, उसकी जो वेडिंग सेरेमनी होने वाली थी अब वो भी नहीं होगी, जिससे कि उसके मन में गुस्सा भर जाता है और वो कहने लगते हैं कि शाओयन, मैं इस बात को बिल्कुल भी नहीं नकारूँगा कि इन बीते हुए तीन सालों में तुम पहले की तुलना में बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हो चुके हो। तुमने अपने आप को मेहनत की भट्टी में तपाया है जिससे कि तुम ताकतवर हो चुके हो, लेकिन इस बार भी तुम्हें पिछली बार के जैसे भागना होगा, लेकिन मैं तुम्हें भागने नहीं दूँगा। जब तक मैं ज़िंदा हूँ तब तक मैं अपने मिस्टी क्लाउड सेक्ट को किसी के सामने झुकने नहीं दूँगा और ना ही अपने इस बढ़ते हुए साम्राज्य को गिरने दूँगा। इसीलिए फिर वो तुरंत ही अपने एल्डर्स को तैयार करा लेता है शाओयन से फाइट कराने के लिए, जो कि सीधे डायरेक्टली जाने लगते हैं शाओयन की तरफ़। लेकिन वहाँ पर उनसे लड़ने के लिए तो शाओयन के दोस्त पहले से ही मौजूद थे, साथ ही साथ बाकी की टीम भी तैयार हो जाती है फाइट करने के लिए। शाओयन तभी यूनसियान से कहने लगता है कि तुमने ना केवल मेरी फैमिली को खत्म किया है, बल्कि तुमने मेरे पिता को मुझसे छीन कर सभी के मन में मेरी फैमिली के लिए नफरत भी फैला दी है। तो यूनशियान उससे कहने लगता है कि शुक्र मनाओ जो कि तुम्हारे फादर यहाँ पर नहीं है और न ही तुम्हारे पास में है, नहीं तो आज तुम उनका भी सर शर्म से झुका देते, क्योंकि आज तुम्हारी जो हालत होने वाली है वो तो उसको देख ही नहीं पाते। जिस बात को सुनकर यूनुन काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। तो फिर शाओयन चिल्लाते हुए यूनशान से यह कहने लगता है कि मुझे बता दो कि आखिर मेरे फादर कहाँ पर है। तो यूनशान उससे कहने लगता है कि अगर मैंने तुम्हें बता भी दिया तब भी तुम वहाँ से उनको बचा नहीं पाओगे। तो शाओयन कहने लगता है कि हाँ मैं जानता हूँ, तुमने मेरे पिता को सोल पैलेस के हाथों में भेज दिया है, मैं उतना भी नादान नहीं हूँ जितना कि तुम मुझे समझते हो। तो यूनशान उससे कहने लगता है कि तुम तो अभी सोल पैलेस का ठीक तरीके से मतलब भी नहीं जानते। और वैसे तुम्हारी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि तुम्हारी बॉडी में जो सोल बॉडी रहती है, वो भी बहुत ही जल्द सोल पैलेस के हवाले हो जाएगी, जिससे कि शाओयान सोच में पड़ जाता है कि इसे तो मेरे मास्टर के बारे में भी पता है, यानी कि युनशान के घटिया इरादों को पूरा करने में सोल पैलेस का भी काफी बड़ा हाथ होगा। तभी युनशान अपने डिसाइपल से कहने लगता है कि सभी लोग एक फॉर्मेशन को फॉर्म करो। तो युनशान के सभी के सभी डिसाइपल्स एक फॉर्मेशन को फॉर्म कर लेते हैं, जिससे कि शाओयान और उसकी पूरी की पूरी टीम चारों तरफ से ही घिर चुकी थी। और युनशान उससे कहने लगता है कि जरा मुझे भी तो तुम्हें चेक कर लेने दो। जिस बात पर शाओयान उससे कहता है कि अब तुम्हें भी पता चल जाएगा कि मैंने आकर इन तीन सालों में क्या पाया है, और वो अपनी फ्लेम्स को एक्टिव कर लेता है। और इसी के साथ में ये एपिसोड भी यहीं पर खत्म हो जाता है। इसके आगे के एपिसोड्स को देखने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो।